नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आपका इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों एक और वीडियो है गिव अवे वाली। आज मैं इस स्मार्टफोन का गिव अवे करने वाला हूं, साथ ही अनबॉक्सिंग, रिव्यू और कैमरे की कुछ सैंपल भी आपको दिखाऊंगा, ताकि अगर आप इस फोन को खरीदने की प्लानिंग कर भी रहे हैं तो भी आपको काफी सारा आइडिया लग जाए। ये वाला स्मार्टफोन है Gionee Max, जो कि मैंने बिग बिलियन डेज में मंगाया था और जितनी भी कंपनियों की सेल इस समय चल रही है, सबसे ज़्यादा सस्ता फ़ोन यही है। इससे नीचे कोई भी फ़ोन नहीं है, यानी इससे कम प्राइस का कोई भी फ़ोन नहीं है। और इसका जो स्पेसिफिकेशन है वो आठ से नौ हज़ार रुपये के बीच में स्पेसिफिकेशन प्राइस, अगर दूसरी कंपनियों का देखें तो इतना है। तो ये मैंने कितने का मंगाया, इस समय आप इसे कितने का मंगा सकते हैं, ये भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों अगर गिव अवे में पार्टिसिपेट करना है तो इस वीडियो पर आपको एक कमेंट करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और मेरे Instagram अकाउंट्स को फॉलो करना है, क्योंकि जैसे ही 1000 लाइक्स इस वीडियो पर पूरे हो जाएंगे, मैं Instagram अकाउंट्स पर विनर का अनाउंसमेंट कर दूंगा, आपको विनर वहीं पता चलेगा। तो दोस्तों मेरे Instagram को फॉलो जरूर कीजिए। चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
यहाँ पर इसको मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया था और ये बॉक्स मिला था, इसमें से मैंने इस फ़ोन को निकाल लिया है। टेन परसेंट का बैंक डिस्काउंट लगा के ये मुझके मुझे उनचास सौ उनचास रुपये का पड़ा, यानी चार हज़ार नौ सौ पचास रुपये के करीब का पड़ गया। पीछे कुछ फीचर्स दिए हुए हैं जो मैं आपको आगे बताता रहूँगा। और ये बॉक्स के अंदर एक और बॉक्स है जिस पर जियोनी की ब्रांडिंग कर रखी है। जियोनी एक टाइम में एमआई की टक्कर का था, यानी एमआई के साथ ही आया था इंडिया में, और अभी भी इसके फ़ोन काफ़ी अच्छे बिकते हैं। बस इसकी मार्केटिंग जो टीम है वो निकम्मी है, या वो कह लीजिए कि पहले जो आई थी टीम वो बेकार थी, अब इसको दोबारा से इंडिया में फैलाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि इसके फ़ोन काफ़ी अच्छे हैं, सस्ते भी हैं, अच्छे भी हैं। यहाँ पर आपको सिम इंजेक्टर टूल्स नहीं मिलता, हालांकि सॉकेट बना हुआ है। यहाँ पर एक स्क्रीन प्रोटेक्टर मिल जाता है, माइक्रो यूएसबी चार्जिंग केबल मिल जाता है और एक टेन वाट का फास्ट चार्जर आपको यानी एडेप्टर मिल जाता है। टेन वाट है तो आपका फ़ोन सही तरीके से चार्ज हो जाएगा। अब ये है फ़ोन, इसके ऊपर एक लेमिनेशन लगी हुई है जिस पे कुछ इसकी जो स्पेशल फीचर्स हैं वो मेंशन है, तो इसको हटा देंगे। दोस्तों यहाँ पर पाँच हज़ार एम एच की आपको बैटरी मिलती है जो कि ten watt fast charge support है। और इसकी जो डिस्प्ले है वो 6.1 इंच की H D plus full view dew drop notch display है, जिसके ऊपर स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा हुआ है, यानी 2.5D का कर्व्ड ग्लास लगा हुआ है स्क्रीन प्रोटेक्टर में और इतने कम प्राइस में आपको ये सारी फैसिलिटी मिलती है। बैक जो है काफ़ी चिकना है और ये कई बार हाथ से फिसल भी जाता है, इसलिए आपको स्क्रीन इस पर बैक कवर लगाना पड़ेगा और बैक में Dual Camera भी दिया हुआ है। जब ये फ़ोन लॉन्च हुआ था तो छः हज़ार नौ सौ निन्यानवे प्राइस था और जब से ये बिग बिलियन डेज आया है तब से इसका पचपन सौ प्राइस है बिना किसी डिस्काउंट के, और डिस्काउंट आप लगाते हैं तो आपको पाँच हज़ार रुपये से पचास रुपये कम का पड़ जाएगा। तो जियोनी का इसमें यूआई है, एंड्रॉयड टेन ऑपरेटिंग सिस्टम दिया हुआ है और जियोनी कोई नया ब्रांड नहीं है, एमआई के साथ इसने एंट्री की थी इंडिया में और बहुत फेमस भी हुआ था। ऑफलाइन मार्केट में थोड़ा सा इसका नेटवर्क कमज़ोर हो गया इसकी मार्केटिंग टीम की वजह से, लेकिन ऑनलाइन में अभी भी ये काफ़ी बिकता है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है अब ज़िंदगी होगी मैक्स, यानी इसमें आपको कम प्राइस में सभी चीज़ें ज़्यादा दी गई हैं, बैटरी, डिस्प्ले, और इसके अंदर अगर आप हैवी से हैवी गेम भी खेलेंगे तो भी आसानी से चल जाएगा। दो जी बी रैम और बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज है। अलग से अगर आप एस डी कार्ड लगाना चाहते हैं तो दो सौ छप्पन जी बी तक का एस डी कार्ड Support कर जाता है। यहाँ पर पहले से काफ़ी सारे ऐप्स इंस्टॉलेड हैं, अगर आपको पसंद नहीं आते तो आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं या डिसेबल कर सकते हैं। ये कुछ फीचर्स यहाँ पे हैं। एंड्रॉयड टेन है और जियोनी का खुद का यूआई है, बहुत ही सिंपल यूआई है, कोई ज़्यादा अच्छा भी नहीं कह सकते। और इस प्राइस में अगर आपके फ़ोन में कुछ कमी भी दिखती है, हालांकि मुझे अभी तक दिखी नहीं, तो भी इग्नोर करने वाली चीज़ है, क्योंकि पाँच हज़ार रुपये में अगर आप सैमसंग का कोई फ़ोन ख़रीदते हैं तो एक जी बी रैम का आ रहा है और उसमें ज़्यादा कुछ है भी नहीं। यहाँ पर बैटरी अलग से लगानी पड़ती है, पाँच हज़ार एम एच की powerful battery, ten watt charge, fast charge है और बैटरी थोड़ी सी भारी है। हालांकि जब इसे लगा लेते हैं तो हाथ में ये फ़ोन बिल्कुल भी भारी नहीं लगता। अस्सी ग्राम से भी कम का इसका वजन है बैटरी लगा के। तो यहाँ पर ये पीछे से बैक फिनिश काफ़ी अच्छी मिलती है, माइक्रो यूएसबी चार्जिंग पॉइंट है, जियोनी की पीछे ब्रांडिंग है। बैक में जो कैमरा है Dual Camera है, तेरह मेगापिक्सल प्राइमरी और सेकेंडरी जो कैमरा है वॉक लेंस वाला कैमरा है जो टू मेगापिक्सल से कम का है। अगर आगे की कैमरे की बात करें तो यहाँ पर आपको फाइव मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है। यहाँ पर पावर का बटन, वॉल्यूम का बटन और एक एलईडी फ्लैश लाइट पीछे की तरफ दी गई है। अगर बात करें इसके प्रोसेसर की तो यहाँ पर आपको octa core Spreadtrum processor मिल जाएगा, जिसकी अगर तुलना की जाए तो स्नैपड्रैगन छः सौ उनतालीस वाला प्रोसेसर जो है उससे अच्छी इसकी स्पीड है प्रोसेसिंग। और ये ना मीडियाटेक का प्रोसेसर है ना ही क्वालकॉम का है, ये एक अलग तरीके का प्रोसेसर है जो काफ़ी सारी कंट्री में काफ़ी सारे फ़ोनों में पहले से आता है और बहुत पुराना प्रोसेसर है, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत अच्छी कंपनी ये भी है। तो बैक में ये डिज़ाइन आपको फिनिश मिल जाता है। ब्लूटूथ इसमें थोड़ा सा ओल्ड है 4.2 वर्जन वाला ब्लूटूथ है, वाईफाई लेटेस्ट है। अदर फीचर्स की बात करें तो gravity sensor, proximity sensor, walk effect और फेस अनलॉक भी आपको यहाँ मिलता है। दोस्तों यहाँ पे फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं है, लेकिन फेस अनलॉक है और साथ ही आप यहाँ पर पैटर्न लॉक या पासवर्ड यूज कर सकते हैं अपने फ़ोन को लॉक करने के लिए। नोच डिस्प्ले है, इसको ऑन कर लेते हैं। तो यहाँ पर इसकी जो चिन्ह है वो थोड़ी सी ज़्यादा है, लेकिन फिर भी नॉर्मली आठ हज़ार नौ हज़ार रुपये के फ़ोन में इतनी बड़ी आ रही है काफ़ी सारे फ़ोनों में, तो एक तरह से इग्नोर करने वाली चीज़ है। हालांकि इसके जो बॉक्स पे है मेड इन इंडिया लिखा हुआ है और ये यहीं नोएडा में बना हुआ है, क्योंकि इसके बॉक्स पे नोएडा का ही एड्रेस दिया हुआ है, सॉरी ओखला का एड्रेस दिया हुआ है, यानी दिल्ली में ही कंपनी मैन्युफैक्चर किया हुआ है इसको। तो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा डिजाइन मिल रहा है और 2.5D का कर्व ग्लास फ़ोन के ऊपर लगने से उसकी जो क्वालिटी है, सिक्योरिटी, प्रोडक्शन क्वालिटी और जो दिखने का लुक है वो भी काफ़ी अच्छा हो जाता है। टच बहुत अच्छी है इसकी, टच काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और बहुत ही स्मूथली सारे ऐप्स हैं इसमें। और इंटरनल स्टोरेज देखें तो इतने सारे ऐप्स होने के बावजूद पहली बार जब ये स्टार्ट हुआ तो यहाँ पर आपको साढ़े इक्कीस जी बी का इंटरनल स्टोरेज फ्री मिल जाता है। बत्तीस जी बी में से साढ़े दस जी बी के करीब करीब यूज हो जाता है और बाकी आपको खाली मिलता है। तो काफ़ी सही है, इतना ही हर फ़ोन में आपको मिलता है अगर बत्तीस जी बी का फ़ोन इस्तेमाल करते हैं तो। बॉक्स में आपको एक handset, battery, charger, data cable, user guide, warranty card और स्क्रीन प्रोटेक्टर मिल जाता है। हालांकि आप इस स्क्रीन प्रोटेक्टर को इस्तेमाल ना करके कुछ अच्छा सा भी लगवा सकते हैं इस पर, क्योंकि मैंने जैसा कि बताया अगर आप इस पर बैक कवर यूज़ नहीं करेंगे तो ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा आपके हाथ से गिरेगा, फिसलता है। बैक इसका बहुत ही, एक तो फ़ोन थोड़ा सा छोटा है, एक ही हाथ से सारी चीज़ें हो जाती हैं, सारे ऐप्स ओपन हो जाते हैं, बहुत सारे काम हो जाते हैं और चिकना होने की वजह से बहुत जल्दी फिसल भी जाता है। अब इसका कैमरा टेस्ट कर लेते हैं, थोड़ा सा इसका सैंपल देख लेते हैं। मैं यहाँ पे ज़्यादा नहीं करूँगा, इसकी एक अलग वीडियो बनाऊँगा कैमरा टेस्टिंग की और सेटिंग की। तो यहाँ पर ये बैक कैमरा है इसका, लाइटिंग थोड़ी सी कम है फिर भी काफ़ी ज़्यादा है। फोर एक्स जूम है ये, ये देखिए फोर एक्स जूम यहाँ पर है। फ़ोटो काफ़ी अच्छी आ रही है, जिससे मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उससे उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं दिखाई दी, लेकिन इस मैं खुद देख रहा हूँ तो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। इसका सेल्फी कैमरा और चेक कर लेते हैं थोड़ा सा आपको एक। दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप डे लाइट में इसका बैक वाला कैमरा यूज करते हैं तो आपको बहुत अच्छी वीडियो और फोटो मिलेगी। आप इसके आगे वाले कैमरे और पीछे वाले कैमरे से फुल एच डी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं वीडियो और यहाँ पर ये सेल्फी कैमरा है। दोस्तों यहाँ पर ब्यूटी मोड मुझे लगता है इस कैमरे में ऑन ही है, तो अगर आप आपको सही सभी चीज़ें एडजस्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ब्यूटी मोड ऑन है।
तो दोस्तों कैसी लगी ये वीडियो? वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। यहां पर आपको एक और फायदा हो सकता है क्योंकि ये वीडियो गिव अवे वीडियो है Gionee Max का, तो यहां पर अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, एक कमेंट करते हैं और मेरे Instagram अकाउंट्स को फॉलो करते हैं तो आपको ये स्मार्टफोन जीतने का मौका मिल सकता है। जैसे ही 1000 लाइक्स इस वीडियो में पूरे हो जाएंगे, मैं Instagram अकाउंट्स पर विनर अनाउंसमेंट कर दूंगा, इसलिए आपको Instagram अकाउंट पर फॉलो करना बहुत जरूरी है। दोस्तों अगर आप कोई भी कमेंट करना चाहते हैं इस फोन से रिलेटेड कुछ भी पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you, मिलते हैं अगली बार एक और लेटेस्ट वीडियो के साथ।